खाद्य तेलों के मामले में भारत का बिगड़ा हुआ गणित और सरसों समेत अन्य तिलहनी फसलों की खेती करने वाले किसानों की परेशानियां किसी से छिपी नहीं है। असल में भारत खाद्य तेलों की अपनी घरेलू ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कुल खपत का 60 फीसदी खाद्य तेल import करता है, जिसके तहत सबसे अधिक पाम oil import किया जाता है, जिसके बाद सूरजमुखी और सोयाबीन जैसे दूसरे खाद्य तेल हैं। लेकिन पाम oil के import की इस नीति से देश के सरसों किसानों की परेशानियां बढ़ जाती हैं। मसलन, सरसों के भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP से नीचे रहते हैं। कुछ यही हाल अन्य तिलहनी फसलों के भी रहते हैं। सरसों समेत अन्य तिलहनी फसलों के किसानों की परेशानियों को कम करने के लिए कृषि व मूल्य लागत आयोग का क्या मानना है? आपको बता दें कि कृषि व मूल्य लागत आयोग देश में फसलों पर MSP की सिफारिश करने वाला आयोग है। देश में खाद्य तेलों की कमी है। जाहिर तौर पर इन हालातों में भारत में पैदा होने वाली सरसों, सोयाबीन जैसी तिलहनी फसलों को दाम अधिक मिलना चाहिए, लेकिन इसके उलट देश की प्रमुख तिलहनी फसल सरसों के दाम MSP से नीचे रहते हैं। केंद्र सरकार ने 2023 से 24 के लिए सरसों की MSP 5450 रुपये क्विंटल तय किए हैं, लेकिन इस पूरे साल सरसों के दाम पिटे रहे और किसानों को सरसों MSP से नीचे बेचना पड़ा। आखिर ऐसा क्या है? इसके पीछे मुख्य कारण देश की पाम oil import नीति है। असल में केंद्र सरकार खाद्य तेलों के दामों में नियंत्रण के लिए बड़े स्तर पर पाम oil import करती है। एक आंकड़े के अनुसार कुल import में पाम oil की हिस्सेदारी सत्तर फीसदी अधिक है, लेकिन परेशानी सिर्फ पाम oil import की नहीं है। असली समस्या duty free palm oil import की है। केंद्र सरकार की तरफ से संसद में दी गई जानकारी के अनुसार crude पाम oil, सोयाबीन और सूरजमुखी import में कोई शुल्क नहीं लगता है। पहले दो दशमलव पाँच फीसदी import ड्यूटी लगती थी, लेकिन उसे बीते साल हटा दिया गया है। इसी तरह 21 दिसंबर 2021 को रिफाइंड पाम oil से import ड्यूटी सत्रह दशमलव पाँच फीसदी से घटाकर बारह दशमलव पाँच फीसदी कर दी गई थी, जिसकी समयावधि बीते दिनों 31 मार्च 2025 तक कर दी गई है। वहीं इसी साल 15 जनवरी को खाद्य तेल import से agri सेस 20 फीसदी से घटाकर 5 फीसदी कर दिया गया है। खाद्य तेलों के import की इस उदार नीति से किसानों को नुकसान उठाना पड़ता है। मसलन, बाजार में सरसों जैसी तिलहनी फसलों का दाम अस्थिर रहता है, नतीजतन सरसों MSP से नीचे बिकती है और सरसों किसानों को कम दाम में फसल बेचने के लिए मजबूर होना पड़ता है। पाम oil की इस import नीति से सरसों समेत अन्य तिलहनी फसलों के किसानों को होने वाली परेशानियों से कृषि व मूल्य लागत आयोग अवगत नजर आता है। कृषि व मूल्य लागत आयोग ने रबी मार्केटिंग सीजन 2024 से 2025 की फसलाएं के MSP को लेकर जो सिफारिशों की रिपोर्ट दी है, उसमें कृषि व मूल्य लागत आयोग ने स्वीकारा है कि तिलहनी फसलों के उत्पादन से अधिक घरेलू मांग बढ़ने से import की मजबूरियां बढ़ी है, जिसे ध्यान में रखते हुए कृषि व मूल्य लागत आयोग ने तिलहनी फसलों का उत्पादन बढ़ाने को कहा है।
साथ ही कृषि व मूल्य लागत आयोग ने खाद्य तेलों के import से सरसों समेत अन्य घरेलू तिलहनी फसलों पर पड़ रहे असर पर भी बात की है। इस असर से सरसों समेत अन्य घरेलू तिलहनी फसलाएं को सुरक्षित रखने के लिए कृषि व मूल्य लागत आयोग ने खाद्य तेलों की ग्लोबली कीमतें, मांग, आपूर्ति, खाद्य तेलाए की घरेलू कीमतें और MSP से जुड़ा हुआ एक डायनेमिक टैरिफ स्ट्रक्चर बनाने की सिफारिश की है। माना जा रहा है कि इस तरह के स्ट्रक्चर के अस्तित्व में आने से खाद्य तेलों में जारी खेल पर लगाम लगाई जा सकती है। क्योंकि मौजूदा समय में जारी खाद्य तेलों के इस खेल में आम उपभोक्ता को महंगा खाद्य मिलता है तो किसानाएं को उनकी उपज का दाम कम मिलता है। Bureau report, market times TV.